बवेरिया के लांड्सबर्ग अम लेश शहर का इतिहास नाजीवाद के साथ अटूट रूप से जुड़ा हुआ है। 1924 में शहर की जेल में कैद के दौरान यहीं पर Hitler ने अपना भड़काऊ यहूदी विरोधी घोषणा पत्र माइन कम्फ लिखा था। nazi युग में लांड्सबर्ग को Hitler स्टार्ट या Hitler टाउन के नाम से जाना जाता था। एक ऐसी जगह जहाँ युद्ध के आखिरी दिनों तक कई यातना शिविर बनाए गए। अप्रैल 1945 में आगे बढ़ती अमेरिकी सेना ने यातना शिविरों में आखिरी बचे हुए लोगों को आजाद कराया। इसके बाद आने वाले महीनों में उस जनसंहार में बचे हुए लगभग पचास हजार यहूदी दक्षिणी जर्मनी में एकत्रित हुए। वो अपना सब कुछ खो चुके थे। उन्हें एक बार फिर शिविरों में रहना पड़ा, लेकिन इस बार उन्हें अमेरिकी सेना और संयुक्त राष्ट्र द्वारा चलाया जा रहा था। लेकिन युद्ध के बाद लांड्सबर्ग में उस भयानक यातना से बचे लोगों का स्वागत नहीं किया गया। आज तक वो शहर शोआ के पीड़ितों के लिए एक उपयुक्त स्मारक तक नहीं बना सका है।
क्या तुम बताओगे प्ले बटन कहाँ है? नहीं मिल रहा।
This is the play.
ये रहा दूसरा बटन।
Okay. We were all singers.
हम सभी लोग गायक थे, मेरा पूरा परिवार, मेरे चाचा, मेरे चचेरे भाई, सब।
My whole family, and also my uncles and my cousins. We used to get together and we used to sing, and the people used to stand outside
हम सभी साथ मिलते थे, गाना गाते थे और लोग बाहर खड़े होकर तालियाँ बजाते थे। गायकी ने मेरी जान बचाई।
and applaud. Singing saved my life.
क्या तुम भी कैपेचिनो लेना चाहोगी?
हाँ, क्यों नहीं?
हेल्गा और मानफ्रेड डायलर लंबे समय से लांड्सबर्ग के निवासी हैं। वो दोनों यहीं पैदा हुए और पले बढ़े।
Rolf Mützenich besucht Europäische Holocaust-Gedenkstätte in Landsberg.
Rolf मुत्सेनिश ने लांड्सबर्ग में यूरोपीय होलोकॉस्ट स्मारक का दौरा किया।
Sehr schön.
बहुत बढ़िया।
Als Teil seiner Besuchsreihe neuer SPD-Bundestagsabgeordnete, ach so bauen sie das auf, dass er praktisch die Carmen Wegge besucht hat.
अच्छा तो वो इसे इसी तरह दिखा रहे हैं कि वे कारमेन वेगे से मिलने आए हैं।
Hm?
मैंने उन्हें उस पुराने यातना शिविर काउफेरिंग सेवन ले जाकर यूरोपीय होलोकॉस्ट मेमोरियल दिखाने में बहुत खुशी महसूस की।
Mir ist mir ein besonderes Anliegen, am Tag des Ehrenamts die Europäische Holocaust-Gedenkstätte auf dem ehemaligen KZ-Außenlager Kaufering 7 zu zeigen.
फाउंडेशन के अध्यक्ष मानफ्रेड डायलर वगैरह ने रॉल्फ मुत्सेनिश को ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और उस स्थल को जनता के लिए स्थायी रूप से सुलभ बनाने के फाउंडेशन के प्रयासों के बारे में बताया।
Der Präsident der Stiftung Manfred Deiler und so weiter und so weiter berichtete Rolf über die geschichtlichen Hintergründe und die Bemühungen der Stiftung, das Gelände dauerhaft der Öffentlichkeit zur Verfügung zu stellen.
देखिए क्या होता है। क्या आपको लगता है कि इससे कुछ होगा?
Schauen wir mal, da kommt was raus.
देखते हैं क्या होता है।
बढ़िया।
Schön. Gut. Also ich bin gespannt, ob die.
Dann werde ich heute ein paar Sachen noch archivieren.
Mhm.
Unten im Keller.
मानफ्रेड डायलर जीमेंस कंपनी के हेल्थ इंश्योरेंस फंड के लिए काम करते थे। वो पिछले चार दशकों में बहुत अलग अलग तरह के काम करते रहे हैं। यूरोपियन होलोकॉस्ट मेमोरियल फाउंडेशन के अध्यक्ष के रूप में उन्होंने और उनके जैसी सोच रखने वाले कुछ लोगों ने मिलकर पूर्व यातना शिविर परिसर के एक हिस्से को खरीद लिया है। इस फाउंडेशन ने यहाँ एक छोटा सा स्मारक बनाया है। लेकिन उनकी महत्वाकांक्षाएँ बड़ी हैं। वो यहाँ एक अभिलेखागार बनाना चाहते हैं और वो सालों से इंतज़ार कर रहे हैं कि शहर का प्रशासन ज़मीन के इस्तेमाल संबंधी योजना में संशोधन करे। 1945 के बाद से इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है।
In den letzten vier Monaten sind hier nur im Lager 7 2000 Leute ermordet worden.
युद्ध के आखिरी चार महीनों में यहाँ केवल कैंप सेवन की बात करें तो 2000 लोगों की मौत हुई।
An Schwäche gestorben, verhungern lassen, Typhus gestorben, totgeschlagen.
कुछ थकान, टाइफाइड बुखार या भूखमरी से मरे तो कुछ को पीट पीट कर मार डाला गया।
Und die, das Appellstehen am Morgen in der Unterernährung,
और अगर आप कुपोषित हैं, अगर आपका वज़न केवल 40 या 50 किलो है और आपको सुबह के रोल कॉल पर दो घंटे खड़े रहना पड़ता है तो हाँ, अगर मौसम आज जैसा है तो यह इतना बुरा नहीं मालूम पड़ता है।
wenn du schon abgemagert bist auf 50 Kilo, 40 Kilo, du stehst zwei Stunden Zählappell.
ठीक ठाक धूप है, कुछ गर्माहट भी है।
Bei einem Wetter nur wie heute, das ist ja nicht so schlimm, das ist ja Sonne, das ist ja noch ein bisschen warm.
लेकिन मैं कल्पना कर सकता हूँ कि जब ठंड और भूख का सामना करने का संघर्ष हो तो आपकी जीने की इच्छा धीरे धीरे कैसे खत्म हो जाती होगी।
Äh, dann kann ich mir vorstellen, wie der Lebenswille Stück für Stück wegbricht, weil man sich gegen die Temperatur und gegen den Hunger nicht mehr wehren kann.
याकोब ब्रेसलर चौरानवे साल के हैं। उनका जन्म पोलैंड में एक यहूदी परिवार में हुआ था। जब वो 11 साल के थे, तब उन्हें और उनके परिवार को नाजियों ने कैंप में भेज दिया था। उनके पिता, माँ, चार बहनों और भाई की हत्या कर दी गई।
I was in three ghettos,
मैं तीन यहूदी बस्तियों, आउसविट्स, दाखाऊ और दाखाऊ के आसपास के दस अलग-अलग शिविरों में रहा, मतलब सब कैंप्स में।
Auschwitz, Dachau, and 10 different camps around Dachau, the sub-camps.
1944 में उन्हें आउसविट्स से जर्मनी भेज दिया गया था।
Whatever you have heard and read, it's 10 times more.
आपने जो कुछ भी सुना और पढ़ा होगा वो उससे दस गुना अधिक है। वो जानवर थे, वो इंसान नहीं थे।
They were beasts. They, were, they weren't human.
याकोब ब्रेसलर आखिरकार लांड्सबर्ग के काउफ्रिंग कंसंट्रेशन कैंप भेजे गए। कैद यहूदी बंधुआ मजदूरों से यहाँ विशाल बंकर बनवाया जाता था, जिसका इस्तेमाल जर्मनी के हथियारों के गोदाम के रूप में होना था।
A Sturmbannführer called Hans. He had a dog,
S S Sturmbannführer Hans, उसके पास एक जर्मन शेपर्ड कुत्ता था।
a shepherd, a German shepherd. And his pleasure was when we went to an Appell, you know what an Appell is in the morning?
उसका शौक था कि जब हम सुबह प्रार्थना के लिए जाते थे, यानी सुबह को हमें बाहर निकलकर खड़े रहना पड़ता था और वो हमें गिनते थे।
We used to get out and had to stand on the Appell, he used to count us.
उसका ये काम था कि वो किसी एक आदमी को बाहर निकालता था, ज्यादातर किसी बुजुर्ग आदमी को, और खुद मैदान के बीच में खड़ा हो जाता था और उस आदमी को उसके पास तक लुढ़क कर जाना होता था, चलकर नहीं, लुढ़क कर।
He used to make it his business to take out one person, mostly an elderly person. And he stood in the middle of the field and he had to roll himself over to a hill.
और अगर वो ऐसा करने से मना करता तो उस पर कुत्ते को छोड़ दिया जाता था।
Not walk, roll himself over.
बहुत सारे लोग उस तरह मारे गए।
And if he didn't, he sent the dog at him.
मैंने खुद ये सब देखा है, मैं वहाँ था।
And a lot of people died that way. I've seen it myself because I was there.
काउफ्रिंग शिविर में नाजियों ने आखिर तक कत्ल का सिलसिला जारी रखा। जैसे ही अमेरिकी नजदीक आए, कैदियों को डेथ मार्च के लिए भेज दिया गया।
I was a skeleton, of course.
मैं कंकाल हो चुका था, मैं चल नहीं सकता था।
I could not walk.
तो मैंने एक पेड़ की डाली उठा ली।
So I picked up a branch from a tree somewhere and I was hobbling along.
मैं किसी तरह लंगड़ाकर चल रहा था
And we went down to, we practically crawled on our stomachs to the tanks of the American army.
और हम अमेरिकी सेना के टैंकों तक पेट के बल रेंगते रहे, सड़कों को चूमा। ये दांते के किसी दृश्य जैसा लगता है।
Kissed the, the tracks of the,
कोई कल्पना नहीं कर सकता, कोई भी नहीं सोच सकता।
it's, it's a scene out of Dante, you know.
One cannot imagine. One cannot imagine.
अमेरिकी सैनिकों ने हमारी ओर देखा कि वो लोग कौन हैं, जैसे हम किसी और ग्रह से हों, और वो हम थे।
The American soldiers looked at us and they thought that, who are those people? They're from a different planet. And we were.
मैं कुर्सी जरा आगे खींच लेता हूँ, ठीक है?
Closer? Okay. Yeah, fine.
George Lightman सत्तानवे साल के हैं। वो उन अमेरिकी सैनिकों में से हैं जिन्होंने 1945 में लांड्सबर्ग के आसपास के इलाके को आज़ाद कराया था। 18 साल की उम्र में उन्होंने nazi जर्मनी के खिलाफ युद्ध में लड़ने के लिए स्वेच्छा से नाम लिखाया था।
I remember entering
मुझे याद है मैं ऐसे शहरों में गया जो पूरी तरह से नष्ट हो चुके थे और खंडहरों में ना जाने कितनी लाशें पड़ी थीं
completely destroyed, and there were bodies, obviously in the ruins. It has a very certain smell.
और एक अजीब सी बदबू थी।
You know, it's hard to describe it.
इसे बता पाना मुश्किल है।
It's it's uh, it's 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 apparently the kind of smell that comes from just death.
ज़ाहिर तौर पर यह वैसी बदबू थी जो सिर्फ़ मौत से आती है।
जब 8 मई 1945 को यूरोप में युद्ध आखिरकार समाप्त हुआ तो जर्मनी की पूरी आतंक की कहानी सामने आ गई। लांड्सबर्ग का कोफरिंग शिविर कोई अकेला नहीं था।
In Kaufering, it was doubly bad because the uh, the attempt to, to burn the bodies, the evidence,
काउफेरिंग में ये और अधिक बुरा था, क्योंकि सबूत मिटाने के लिए लाशों को जलाने की कोशिश काम नहीं आई। वो लाशों पर पेट्रोल डालकर आग लगा देते थे।
didn't work. You throw, you can throw gasoline on dead bodies, ignite them, but if dead bodies are only bone and skin, and it's not going to burn very well.
लेकिन अगर लाशें केवल हड्डियाँ और चमड़ी हों तो ये बहुत अच्छी तरह नहीं जलती।
These piles of
जल चुकी शक्लों वाले लोगों का वो ढेर, जिनमें से कुछ उस वक्त भी सुलग रहे थे, वो मंजर मुझे आज भी समय समय पर रात में जगा देता है।
recognizable and the ones who are still smoldering. That's another thing that once in a while wakes me up at night.
लेकिन इसमें कोई आश्चर्य नहीं है।
It's, it's uh, that's not surprising.
जैसा कि लोग कहते हैं, ये उस वक्त के लिए शायद आम था।
Comes with the territory, I think, is what they say. Yeah.
जॉर्ज लाइटमैन पुराने अमेरिकी सिपाही हैं और उस होलोकॉस्ट में से बच के आए लोगों में से हैं। वो 1940 में अपनी माँ और दादी नानी के साथ नाजियों से बचकर ऑस्ट्रिया से भागकर अमेरिका पहुँचे थे। उनके पिता जोसेफ लाइटमैन को वीज़ा नहीं मिला और वो भूमिगत हो गए। उनकी नाजियों ने हत्या कर दी। जॉर्ज ने उन्हें फिर कभी नहीं देखा।
To me, it, it, it immediately became something like,
मेरे लिए ये मेरे पिता की याद ताज़ा होने जैसा था।
you know, when, when we encountered, uh, for example, uh, fleeing
जैसे जब भी मैं विस्थापित लोगों को भागते हुए देखता तो हमेशा ये उम्मीद रहती कि शायद वो भी दिख जाएँगे।
displaced persons, for example, there was always the hope that I would see him.
भले ही मुझे पता था कि ये कल्पनाओं में भी नामुमकिन था, लेकिन फिर भी मन हमेशा कहता है कि ये हो भी सकता है
As unlikely as, as you can imagine. But nonetheless, you know, the human mind always says, you know, it's possible.
और कभी-कभी होता भी है।
And it sometimes is.
और इस वजह से मैं सेना के और जवानों से थोड़ा अलग था।
So that sort of distinguished me from, from uh, the people I served with in the army, for example, uh, that uh, there was always a personal element.
मेरे लिए हमेशा एक निहायत निजी बात थी।
The, the colonel, the commanding officer, Colonel Johnson,
कर्नल, हमारे commanding officer colonel Johnson,
was so outraged when he
मुझे अभी भी उनका नाम याद है।
still burning body, you know, it's not
वो उस शिविर में जाते हुए बहुत नाराज़ और परेशान हो उठे। वहाँ अभी भी जलती हुई लाशें थीं।
by the way, uh, that he ordered to go to all the surrounding villages, the smaller places Landsberg, and
बदबू और वो बदबू मुझे अभी भी याद है। उन्होंने लांड्सबर्ग और काउफेरिंग के आसपास के सभी गांवों में जाकर वहाँ से लोगों को लाने और उन्हें इन कैंपों के बीच से मार्च करने का आदेश दिया।
pick up people and bring them to the camp and make them march.
और मुझे याद है कि दो महिलाएँ आपस में बात कर रही थीं, जो मेरे दिमाग में छप सा गया।
And I remember two women uh, talking to each other.
एक ने दूसरे से कहा, Hitler सही कहता था, अमेरिकी बर्बर हैं जो हमें इसे देखने के लिए मजबूर कर रहे हैं।
And again, the words stuck in my mind. One of them said to the other, she said, was right. Americans are barbarians to make us look at this.
George Lightman Landsberg के डायलर दंपत्ति से लगभग रोज़ाना संपर्क में रहते हैं। उनके दोस्त सेंटियागो चैन इसमें उनकी मदद करते हैं।
क्या आप हमें सुन रहे हैं?
ठीक है।
That's good. Yeah.
हाय।
कैसे हैं?
Wie geht's?
बढ़िया।
Seht gut.
आप दोनों अच्छे लग रहे हैं।
Gut aus.
शुक्रिया।
शुक्रिया। तो अगर आप जानना चाहें तो हमारे पास जर्मनी की कुछ खबरें हैं, खासकर लांड्सबर्ग की। सुनेंगे?
Yeah.
हाँ, बिल्कुल।
तो पहली बात यह है कि डॉक्यूमेंटेशन सेंटर, उस संग्रहालय की योजना अब तैयार है। डॉक्टर एडिथ राइम ने इसे पूरा किया है। और अगली अच्छी खबर यह है कि इस महीने के अंत में बवेरिया के संस्कृति मंत्री के साथ भविष्य की योजनाओं पर हमारी एक मीटिंग है।
That's good news.
ये अच्छी खबर है, बाकियों की तुलना में बहुत अच्छी खबर। तो
Very good news. Yeah, yeah, yeah. So, uh,
अब आपको इस पर पहले से ज़्यादा दिनों तक टिककर काम करना होगा।
bisschen länger.
ये परियोजना दरअसल आसान नहीं है क्योंकि यहाँ हर कोई इसे पसंद नहीं करता और इससे मुश्किलें पैदा होती हैं।
Well, of course. Yeah, but, but that's why you have to involve more people, because and then it becomes part of their
बेशक यही वजह है कि आपको अधिक लोगों को शामिल करना होगा, क्योंकि तब इसमें उनकी रुचि भी हो जाएगी। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने पक्ष में कर पाते हैं तो समझिए कि राजनेता आपकी बात सुनेंगे।
if you can make your side, Then the politicians listen to that, you see.
इसलिए ऐसा करना इतना ज़रूरी है, क्योंकि लोग कुछ ऐसा करना चाहते हैं जो महत्वपूर्ण और नया हो।
And so that's why it's important to do that, because people want to be a, in on something which is important and new, and it makes them more important themselves.
इससे उन्हें लगता है कि उन्होंने कुछ खास किया है। वो महसूस करना चाहते हैं कि वो भी उस फैसले का हिस्सा हैं।
You know, you want to feel you you are part of the decision maker.
हाँ, क्यों नहीं, ये एक अच्छी सलाह है।
हम कोशिश करेंगे।
Anyway,
खैर, इस अच्छी खबर के लिए शुक्रिया।
तो आपका दिन शुभ हो, हमारी रात अच्छी है।
बाय।
Landsberg में फाउंडेशन एक नए स्मारक स्थल के लिए अपने विचार प्रस्तुत कर रहा है। स्थानीय मीडिया को आमंत्रित किया गया है। इतिहासकार एडिथ राइम भी मानफ्रेड डायलर का साथ देने के लिए यहाँ हैं।
Also ich stoße halt immer an meine Grenzen.
जब भी मुझसे पूछा जाता है कि क्या हमें आधिकारिक हरी झंडी मिल गई है, मेरे पास कोई जवाब नहीं होता।
Ich habe jetzt Das ist meine persönliche Grenze, wenn ich Leute mitnehme.
मैं कहता हूँ नहीं, अभी नहीं। जब मैं लोगों को एकमत करने की कोशिश करता हूँ या इसके लिए पैसे इकट्ठे करने की कोशिश करता हूँ तो यह समस्या पैदा करता है।
Also beim Geld einwerben, beim Geld bezahlen, beim Und äh, das ist ein Problem, wenn das jetzt vor zwei Jahren gewesen wäre, sage ich, ja, das dauert alles.
अगर हम दो साल तक की बात करते तो मैं कह सकता था इसमें समय लगता है,
Aber neun Jahre kann ich niemandem mehr erklären.
लेकिन नौ साल मेरे पास अब कोई जवाब नहीं है।
Also ich bin selber kein Erklärungsnotstand, wenn ich nicht berühmt unterwegs kann.
और हाँ, मुझे अपने गृहनगर पर चोट करने का कोई इरादा नहीं है।
Und ich will natürlich meinen Heimatstand auch nicht
यही मेरा घर है, मैं यहाँ पैदा हुआ था।
Das ist meine Heimat, ich bin geboren, ich mache seit 40 Jahren Erinnerungsgärten.
मैं यहाँ 40 वर्षों से यादों का एक स्थल बनाने को सक्रिय हूँ, लेकिन जैसा कि मैंने कहा, मैं एक शिकायतकर्ता जैसा नहीं दिखना चाहता।
Wie gesagt, ich möchte für mein nicht rüberkommen oder irgendwo, als ob ich da jetzt irgendwo, das liegt mir fern.
8 मई 1945 को जब जंग खत्म हुई तो जर्मनों ने इसे स्टुंडे नुल या शून्यकाल कहा। वो पल जिसमें जर्मनी ने अपने अतीत से पीछा छुड़ाकर एक नई शुरुआत की। लेकिन कौफरिंग यातना शिविर से आजाद हुए बचे यहूदी लोगों के लिए 8 मई की रात तुरंत उनकी मुश्किलों का अंत नहीं था।
Also ich habe sehr früh eigentlich gelernt, dass das ein kompliziertes Thema ist.
मुझे बहुत पहले ही एहसास हो गया था कि यह एक मुश्किल काम है।
Landsberg hat natürlich mehr Themen, die hat nicht nur die KZ-Geschichte.
लांड्सबर्ग में नजरबंदी शिविरों के इतिहास के अलावा और भी चीजें हो रही थीं।
DP-Lager war etwas, das hatte ich lange, auch während ich Schwerpunkt war das KZ war.
मैंने दरअसल विस्थापित लोगों के शिविर यानी डीपी शिविर पर काम करना शुरू कर दिया था।
Ja. Das war erst bei der Publikation, wo dann begonnen hat, jetzt machen wir eine, eine Publikation über das DP-Lager.
फिर मैंने उस इतिहास को गहराई से जानना शुरू किया।
Dann habe ich mir, ich habe schon gewusst das dann, aber da habe ich mich mehr damit beschäftigt und meine Mutter und mein Vater waren schon tot.
मेरी माँ और मेरे पिता बहुत पहले मर चुके थे, इसलिए मैंने अपनी माँ के स्कूल के जमाने की एक दोस्त से पूछा,
Da habe ich eine Schulfreundin von meiner Mutter habe ich gefragt und gesagt, du hör mal zu, äh, kannst du mir mal sagen, in der Nachkriegszeit waren da Juden in Landsberg?
क्या आप मुझे बता सकती हैं कि युद्ध खत्म होने के बाद भी लांड्सबर्ग में यहूदी थे? और उनका उत्तर था, लांड्सबर्ग में यहूदी?
Juden in Landsberg?
बिल्कुल नहीं।
War aber hartnäckig, ich habe nachgefragt.
लेकिन मैं कहता रहा, मैंने कुछ और ही सुना है।
Und ich gesagt, ja, aber hör mal zu, da, ich habe da gehört.
मैं पूछता ही रहा और आखिरकार उन्होंने कहा, हाँ, शायद तुम सही हो, कुछ थे।
Ich weiß nicht, wie oft nachfragen kam dann die Antwort, jetzt, wo du das so sagst, das stimmt, da waren welche.
यहूदियों से जुड़ा जो कुछ भी था उसे यादों से मिटा दिया गया, उसे दबा दिया गया।
Das heißt, man hat auch das alles, wenn Jude wo draufsteht, ist verdrängt worden.
कोई इसके बारे में बात नहीं करना चाहता था।
Das heißt, man wollte nicht drüber reden.
1945 में युद्ध खत्म होने के ठीक बाद अमेरिकी सेना ने लांड्सबर्ग के पुराने बैरकों में होलोकॉस्ट से बचे उन लोगों के लिए एक शिविर बना दिया जो घर नहीं लौट सकते थे। कई हज़ार यहूदी, पुरुष, महिलाएँ और बच्चे कई सालों तक डीपी शिविर में रहते थे। शिविर के पहले कमांडरों में से एक अमेरिकी सेना में मेजर के पद पर रहे इरविंग हेमोंट थे। सितंबर 1945 में जब उन्होंने अपनी पत्नी को यह पत्र लिखा, तब उनकी उम्र महज 27 साल थी।
मैं भावनाओं के ऐसे भंवर में हूँ कि मुझे नहीं पता कि पहले क्या करूँ। मुझे अभी भी बहुत कुछ करना है। हालाँकि लगभग आधी रात है और मैं ये पत्र लिखने के लिए काम छोड़कर बैठा हूँ। मेरे पास तुम्हें बताने के लिए इतना कुछ है कि फिर से मुझे नहीं पता कि कहाँ से शुरू करना है। मुझे लगता है कि शुरुआत से ही करना ठीक रहेगा। हमारे यहाँ लांड्सबर्ग में विस्थापित लोगों के लिए एक शिविर है। शिविर में लगभग पाँच हज़ार यहूदी और एक हज़ार दूसरे लोग शामिल हैं। सभी पहले कंसंट्रेशन कैंप में रह चुके हैं। लोग अक्सर कच्चे लकड़ी के बिस्तरों पर सोते हैं और वैसे दो तीन बिस्तर एक दूसरे पर डाले गए हैं। रहने वाले क्वार्टरों में सोने की काम चलाऊ व्यवस्था है, जहाँ किसी तरह लोग पारिवारिक जीवन चलाने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे बताया गया है कि हर परिवार के लिए दिन की सबसे बड़ी खुशी तब होती है जब वो साथ खाना खाते हैं। मुझे हैरानी हुई जब मैंने डॉक्टर जबरिस्की से सुना कि शिविर में लोगों का स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा है। ये नामुमकिन लगता है। जब उन्होंने मेरे चेहरे पर अविश्वास के भाव देखे तो उन्होंने मेरी ओर कुछ शक की निगाह से देखा और कहा, याद रखो, हम सभी बचे हुए लोग हैं। केवल जो सबसे मज़बूत थे, वही बचे हैं।
आपके पास बहुत सारी तस्वीरें हैं।
हाँ, ये सारी तस्वीरें हैं, सिर्फ़ लांड्सबर्ग की नहीं हैं, यहाँ अमेरिका में मेरे जीवन की भी हैं।
Not only from Landsberg, this is my life here in the United States.
हम लांड्सबर्ग से शुरू करते हैं।
Well, yes, that's what I would like you to do. If you don't mind.
हाँ, मैं भी यही करना चाहता हूँ।
I don't want to tell you what to do.
और अगर आप बुरा न माने तो मैं आपको ये नहीं बताना चाहता कि क्या करना है।
You want it? No, no. But this is my memories as I have lived it.
ये मेरी यादें हैं, मैंने इसे जिया है।
This was my great love, my first great love, Landsberg.
लांड्सबर्ग में ये मेरा पहला प्यार था। मैं नहीं जानता कि वो अब ज़िंदा है या नहीं।
She's, I don't know if she's alive now or not.
ये भी मेरी प्रेमिका थी।
This was a girlfriend too.
क्या आपको उनका नाम याद है?
Yes, this was Rachel
हाँ, ये राहेल और ये साशा।
Tseshe.
And this here
और ये जो है, ये तस्वीर 1945 में आज़ादी के ठीक बाद ली गई थी,
this photo was taken in 1945, right after the liberation in Landsberg.
जब मैं पहली बार लांड्सबर्ग आया था। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये सभी बचे हुए लोग हैं।
When I first arrived in Landsberg, as you can see, these are all survivors.
उनमें से दुर्भाग्य से ज्यादातर अब हमारे बीच नहीं हैं।
Most of them are no longer with us, unfortunately. Blessed be the memory.
याकोब ब्रेसलर ने 1945 से 1947 तक लांड्सबर्ग डीपी कैंप में दो साल बिताए।
We started to have a normal life.
हम एक सामान्य जीवन जीने लगे, या जिसे हम सामान्य कहते थे।
Normal. For us, it was normal.
हमारे लिए ये सामान्य था, बाकी लोगों के लिए ये सामान्य नहीं था, क्योंकि ये आम जीवन शैली नहीं थी।
For everybody else, it was because it was not, it was not conventional.
हम परेशान बच्चे थे।
We were disturbed children.
1945 की गर्मियों में डीपी शिविरों में स्थितियाँ गंभीर बनी रहीं। अमेरिकी राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमैन ने एक जाने माने वकील और अनुभवी सरकारी अधिकारी अर्ल जी हैरिसन को शिविरों का निरीक्षण करने और एक रिपोर्ट बनाने का काम सौंपा। आदरणीय राष्ट्रपति जी 22 जून 1945 के आपके पत्र के अनुसार मुझे यूरोप में अपने हाल के मिशन पर एक आंशिक रिपोर्ट पेश करने की खुशी है, जिसके दौरान मैंने उन परिस्थितियों की जाँच की जिसमें विस्थापित लोग और जिनका घर बार छूट चुका है या जिन्हें घर वापस नहीं भेजा जा सकता रहते हैं, खासकर जर्मनी और ऑस्ट्रिया में। हैरिसन का निष्कर्ष बहुत घातक था। अभी के हालात देखें तो हम यहूदियों के साथ नाजियों जैसा व्यवहार ही कर रहे हैं, सिवाय इसके कि हम उन्हें मार नहीं रहे। वो बड़ी संख्या में एसएस के सैनिकों के बजाय हमारे सैनिकों के पहरे में कंसंट्रेशन कैंप में हैं। किसी को देखकर हैरत हो सकती है कि क्या जर्मन लोग इसे देखकर ये नहीं मान रहे होंगे कि हम nazi नीति का पालन कर रहे हैं या कम से कम उसे माफ कर रहे हैं।
That headline made its way, of course, very quickly uh, to Eisenhower and to Truman and uh, cried out for action.
ये खबर आग की तरह फैली और आइजनहावर और ट्रूमैन तक पहुँची और फौरन कार्रवाई की मांग उठने लगी।
इतिहासकार अतीना ग्रॉसमैन यहूदी विस्थापितों के इतिहास पर काफी महारत रखती हैं। उनके मुताबिक हैरिसन की वो रिपोर्ट हाल के इतिहास के सबसे उल्लेखनीय दस्तावेजों में से एक है।
We have to recognize that the Jews, because of the special nature, I'm not quoting directly here, we could pull out the direct quote, uh, because of the you know, very particular nature of the suffering uh, that they have endured, of the treatment, you could almost say the Sonderbehandlung, the special treatment that they received at the, uh, at the hands of the, of the Germans, of the Nazis, has already made them a special group with particular needs that need to be addressed separately.
उन्होंने कहा कि हमें ये मानना होगा कि यहूदी अपनी विशेष प्रकृति के कारण, और मैं वो बात उन्हीं शब्दों में नहीं कह रही, उसके लिए आपको वहाँ देखना होगा कि उनके साथ हुए बर्ताव के दौरान उनके द्वारा सहे गए दुख की बहुत विशेष प्रकृति के कारण, जिसे ज़ोंडरबेहांडलुंग कह सकते हैं, यानी nazi जर्मनों के हाथों उनके साथ जो व्यवहार हुआ उसने उन्हें खास ज़रूरतों वाला एक विशेष समूह बना दिया है, जिस पर अलग से ध्यान देने की आवश्यकता है। उनके समूह को मान्यता देने की ज़रूरत है।
They deserve to be recognized as their own group.
लांड्सबर्ग डीपी शिविर सिर्फ़ यहूदियों का शिविर बनकर रह गया और वहाँ के लोगों की स्थिति में सुधार हुआ। बचे हुए यहूदी लोगों ने शादी करना और बच्चे पैदा करना शुरू कर दिया। शिविर में कई बच्चे पैदा हुए। युद्ध के बाद की अवधि में डीपी शिविरों में दुनिया में सबसे ज़्यादा जन्म दर होने का अनुमान लगाया गया था, लेकिन विस्थापित लोग अब वहाँ नहीं रहना चाहते थे। वो फिलिस्तीन, जो बाद में इज़राइल बना, या संयुक्त राज्य अमेरिका जाना चाहते थे। खुद को वहाँ ले जाने के लिए उन्होंने कई तरह के काम सीखे।
This is me on a bike, on a motorcycle,
ये मोटरसाइकिल पर मेरी तस्वीर है। मोटरसाइकिल मेरी नहीं है, क्योंकि मैंने नहीं खरीदी थी।
on any, and these are
मोटरसाइकिल का मतलब आज़ादी था, है ना?
हाँ, लेकिन जैसा मैंने कहा, वो मेरी नहीं थी।
own it. I used to go to the swimming pool in Landsberg every day in the summertime.
मैं लांड्सबर्ग में स्विमिंग पूल जाया करता था, गर्मियों में रोज, और वहाँ कई लोग मिलते थे, लेकिन हम अलग थे।
And I met people there, but they, we were separated.
उन्हें हमसे मतलब नहीं था, ना हमें उनसे, क्योंकि जख्म अभी भी बहुत ताज़ा थे।
They did not bother with us. They, and we didn't bother with them because the wounds were still very, very raw.
Basically, the surviving Jews, at least in theory, uh, did not want anything to do with Germans.
जिंदा बचे हुए यहूदी, देखा जाए तो कम से कम सैद्धांतिक रूप में जर्मनों के साथ कुछ भी नहीं करना चाहते थे।
Uh, they wanted to be amongst themselves.
वो अपने आप में ही रहना चाहते थे।
Uh, they, uh, the Germans were the people of the perpetrator, the, the, the perpetrated evil, and uh, they were living under the protection, sometimes of much resented protection, but nonetheless the protection of, um, of, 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 of Allied military government.
जर्मन गुनहगार लोग थे और यहूदियों को कड़े संरक्षण में रखा जा रहा था, जिस पर वो नाराजगी भी दिखाते थे, लेकिन वो अलायड फोर्सेस की सुरक्षा थी। जर्मन इस बात से नाराज थे कि यहाँ उन लोगों का समूह था जिनके बारे में उन्हें बताया गया था कि वो अब मौजूद नहीं हैं।
Uh, the Germans uh, were resentful uh, that uh, here were this group of People who they had been told no longer existed.
वो इस बात को पचा नहीं पा रहे थे कि जब यहूदियों का खात्मा हो गया था
It was, first of all, kind of shocking that there were Jews at all uh, when supposedly they had been uh,
और जर्मनी यहूदियों से मुक्त हो गया था तो फिर इन्हें विशेषाधिकार क्यों मिल रहे हैं?
wiped out and Germany was free of Jews, who seemed to be getting, ironically, again, to repeat that word, uh, special privileges.
लांड्सबर्ग में रहने वाले जर्मनों को उन आत्मविश्वासी सर्वाइवर्स का सामना करना पड़ा जो किसी भी दुर्व्यवहार को सहन करने के लिए तैयार नहीं थे। 28 अप्रैल 1946 को लांड्सबर्ग की सड़कों पर झड़पों से तनाव फैल गया। उस झड़प को यहूदी विद्रोह करार दिया गया था। शिविर में रह रहे विस्थापित लोगों ने कस्बे के लोगों पर अपना गुस्सा उतारा। जोसेफ अलेक्जेंडर सौ साल के हैं। वो उस वक्त लांड्सबर्ग में थे जब विस्थापित यहूदियों ने स्थानीय जर्मनों के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। जोसेफ भी यहूदी हैं और उनका जन्म पोलैंड में हुआ था। उन्हें भी जर्मनों द्वारा लांड्सबर्ग के कौफरिंग कंसंट्रेशन कैंप में भेजा गया था।
If
अगर भगवान नहीं चाहते कि मैं जीवित रहूँ तो मैं आज यहाँ नहीं होता।
be here. One in particular, I know, if you heard me speak, I saw Dr.
एक वाक्य खास तौर पर मैं बताना चाहूँगा। जब मैंने आउशवित्ज़ में डॉक्टर मेंगले को देखा, उसने मुझे बाईं ओर जाने के लिए कहा
In Auschwitz. And then when he moved forward, I ran back to the other side.
और फिर जब वो आगे बढ़ गया तो मैं वापस दूसरी तरफ़ भाग गया।
Then, if I didn't run back to the other side, I wouldn't be here now talking to you, because the people on the left
अगर मैं दूसरी तरफ़ नहीं भागा होता तो आज मैं यहाँ आपसे बात नहीं कर रहा होता, क्योंकि बाईं ओर के लोगों को ट्रकों में भरकर सीधे गैस चैम्बरों में ले जाया जाता था।
went straight to the gas chamber.
अप्रैल 1946 में Joseph Alexander Landsberg DP camp के करीब रह रहे थे।
This is one of the pictures from Landsberg, the riot, I think.
ये लांड्सबर्ग के दंगों की एक तस्वीर है।
It is here. And so this, do you know what the reason
आपको मालूम है विद्रोह का कारण क्या था?
There was another camp near
लांड्सबर्ग के पास ही एक और शिविर था,
I think. There was a youth
बचे हुए युवा लोगों के लिए एक युवा शिविर।
survivors, young survivors. And one they said two of them disappeared.
और एक रात उन्होंने बताया कि उनमें से दो गायब हैं
So people thought that oh, maybe they were kidnapped by Germans.
और लोगों को लगा कि जर्मनों ने उनका अपहरण कर लिया है। आज़ादी के बाद ज़्यादा वक्त नहीं बीता था,
After the liberation.
इसलिए जर्मनों के प्रति भावनाएँ अभी भी बहुत बुरी थीं और इसलिए ये सब हुआ।
So the feeling was very bad feeling against Germany, you know.
That's what it was.
करीब 200 विस्थापित लोगों ने कस्बे में हंगामा कर दिया। अमेरिकी सैनिकों ने राइफल और डंडे हाथ में लेकर मार्च किया और इस दंगे को रुकवाया।
When that time it happened, I happened to be in the camp, in Landsberg DP camp, but I lived in Effenhausen.
जब यह सब हुआ तब मैं लांड्सबर्ग डीपी कैंप में था,
And I had car parked on the side street there.
लेकिन मैं एफेनहाउजन में रहता था और मैंने अपनी कार वहीं की गली में खड़ी की थी।
I was trying to get home, so I went back of the camp trying, trying to go to the car, and I got caught with a bunch of them who were rioting
मैं घर जाने की कोशिश कर रहा था। मैं उन लोगों के झुंड से घिर गया जो एक जर्मन के घर के पीछे हंगामा कर रहे थे।
at the German homes. So I got caught with them, and we were captured
तो मुझे उन लोगों के साथ ही पकड़ लिया गया और लांड्सबर्ग जेल में ले जाया गया।
to Landsberg, to the Landsberger prison.
हम 19 लोग थे।
We were 19 of us.
एक अमेरिकी मिलिट्री ट्राइब्यूनल ने जोसेफ को एक साल की कैद की सजा सुनाई। लांड्सबर्गर स्पीगल जैसे शिविर संबंधी खबरों वाले समाचार पत्रों ने भी इस दंगे की खबर लिखी। वो सर्वाइवर्स की सबसे प्रभावशाली आवाजों में से एक बन गए। युद्ध के बाद जर्मनों के बारे में अखबार बड़ी निर्ममता से लिखते थे। वो फिलिस्तीन और बाद में इसराइल के राजनीतिक विकास पर भी सूचना देते थे। लेकिन इन सबसे ज़्यादा वो 1950 में शिविर के बंद होने तक जीवित बचे लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण मंच थे। सत्रह हज़ार तक के प्रिंट रन के साथ वो इस क्षेत्र से बहुत दूर पाठकों तक पहुँचे।
Zu unserer Freundin Susanna Gutmann und Miklos Perelstein wünschen wir viel Glück und einen herrlichen Maseltov.
हमारे दोस्त सुजाना गुटमैन और मिक्लोस पेरेसलीन के लिए हम अच्छे भविष्य और एक अद्भुत मेजल टोव की कामना करते हैं। माइलेक और एमी रोजेनवाल्ड, अगर आप इसे ज़ोर से पढ़ेंगे
Weilech und Emmy Rosenwald. Wenn man es laut liest, äh, kann man Jiddisch lesen.
तो आप यीडिश को अच्छी तरह समझने लगेंगे।
उनका संग्रह सूचनाओं का भंडार है। लगभग हर हफ़्ते मानफ्रेड को दुनिया भर से कई सवाल पूछे जाते हैं।
Äh, wenn es jetzt so ist, dass jemand als ein, ein Kind vom ehemaligen KZ-Häftling im DP-Lager Landsberg geboren ist
आप लांसबर्ग स्थित पूर्व कंसंट्रेशन कैंप में पैदा हुए किसी व्यक्ति के जन्म की सूचना पा सकते हैं। ये दस्तावेज़ उन लोगों के लिए हैं जिनके बारे में उन्हें कभी पता नहीं था कि ये हैं।
und da findet man dann eine Geburtsanzeige. Das sind für die Leute Dokumente, die kennen die nicht. Das sind ja Zeitungen, die in Deutschland verlegt worden sind, die haben die zu Hause nicht.
ये जर्मनी में प्रकाशित हुए समाचार पत्र हैं, लेकिन अब ये कहीं नहीं मिलते।
Das ist ein Hinweis praktisch drauf, auf ihre Geburt.
लेकिन यहाँ उन्हें अपने जन्म की या उनके माता पिता की शादी की सूचना मिल सकती है और उनमें सर्च नोटिस भी होते हैं, जिससे लोगों को पता चल सकता है कि उनके रिश्तेदार अमेरिका या कहीं और हैं।
Das ist, wo man alte Geburtsanzeige findet oder, oder die, die, die Hochzeitsanzeige der Eltern. Aber was es auch gibt, Suchanzeigen von Angehörigen, die sie über Suchanzeigen finden, wo man dann erfährt, man hat eine Verwandtschaft in den USA oder irgendwie sowas.
यह डीपी शिविरों के सबसे महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्रोतों में से एक है।
Also das ist eine der wichtigsten Quellen über das DP-Lager im Detail, nicht in der großen Geschichte, sondern in dem Detailgeschichte.
इतिहास की बड़ी बड़ी बातें नहीं, बल्कि बारीकी से लिखा गया इतिहास, उसका विवरण।
मानफ्रेड डायलर का कार्यालय उनके बेसमेंट में है। फाउंडेशन को पूर्व कंसंट्रेशन कैंप के भवनों के रखरखाव के लिए पैसा आम लोगों से मिलता है, लेकिन उनका काम, उनका शोध और उन लोगों के साथ उनके संपर्क जिन्होंने घटनाओं को प्रत्यक्ष रूप से अनुभव किया है, सब स्वैच्छिक है।
Äh, es gibt auch heute noch sehr viele Menschen, die der Meinung sind, auch
आज भी बहुत सारे लोग हैं, राजनीति में भी ऐसे लोग हैं जो सोचते हैं कि हमें इन बातों को नियंत्रित करने की ज़रूरत है।
äh, man braucht die Kontrolle über die Erzählungen. Und das ist auch ein wichtiger äh, Bestandteil, die Kontrolle über die Erzählungen.
और इसका मतलब है कि कहानी को इस तरह से घुमाना जिससे एक बड़ी आबादी को यह रोचक लगे।
Das heißt, es immer irgendwo die Geschichte in Bahnen lenken und den Bürgern erträglicher machen. Und äh, ja, die, äh, ich sage es jetzt einmal so, das zieht sich durch die ganze Nachkriegszeit zum Teil bis heute.
युद्ध के बाद की पूरी अवधि में और कुछ हद तक अब भी यही स्थिति रही है। नाजियों को हमेशा दूसरा माना गया, कोई और।
Die Nazis sind immer die anderen. Und man selbst, die eigene Familie und die eigene Stadt und der eigene Ort zählt zu den Opfern.
आप, आपका परिवार, आपका घर, सभी अपने आप में पीड़ित हैं। लोग उस इतिहास को इसी तरह से बताना पसंद करते हैं।
Und so möchte man gerne Geschichte darstellen. Bloß wenn man heute jetzt irgendwo Ausstellung macht oder sowas, dann kommt halt ganz schnell raus, es ist nicht nur äh, die Wunschvorstellung, äh, dass wir alle Opfer sind,
और अगर हम अभी प्रदर्शनी लगाएँ तो बहुत जल्दी साफ़ हो जाएगा कि हम सभी पीड़ित नहीं हैं। ये बस एक फितूर है। हम सभी, मुझे शायद असली अपराधी नहीं कहना चाहिए, लेकिन उससे फ़ायदा उठाने वाले लोगों में शामिल हैं।
denen, die daran profitiert haben.
राष्ट्रीय समाजवाद और युद्ध की समाप्ति के लगभग छह साल बाद 7 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन को लांड्सबर्ग के लोग एक राजनीतिक रैली के लिए इकट्ठा हुए। चार हज़ार यानी शहर की आबादी के लगभग एक तिहाई लोग मुख्य चौक पर जमा हुए। उनमें समाज के अलग अलग तबकों के और प्रभावशाली लोग शामिल हुए थे। लगभग सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि, प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक चर्च के नेता। वो ईसाई दान का आह्वान करने आए थे। होलोकॉस्ट में बचे लोगों के लिए नहीं, बल्कि लांड्सबर्ग में कैद युद्ध अपराधियों के लिए। उन पर मुकदमे चल रहे थे, उन्हें मौत की सजा मिलनी थी और लांड्सबर्ग के लोग उनके लिए रहम की गुहार लगा रहे थे। वो ऑटो ऑलेंडॉर्फ के लिए क्षमादान मांग रहे थे। एसएस आइनजात्स ग्रुपेन के कमांडर के रूप में उसका काम यहूदियों, सिंटी और रोमा की सामूहिक हत्या करना था। उसने पूर्वी यूरोप में नब्बे हज़ार लोगों की हत्या का आदेश दिया था। उन्होंने ऑसवाल्ड पोल के लिए दया मांगी। इस एसएस जनरल ने आउसविट्स जैसे मृत्यु शिविरों में यहूदियों की सामूहिक हत्या के फैसले पर तेज़ी से काम न होने की बात कहकर किसी और की नियुक्ति का फैसला लिया था।
Das besonders Seltsame daran ist also, dass diese Demonstranten, die da in Landsberg sich auf dem Hauptplatz versammelt haben, eben so dezidiert für die Kriegsverbrecher Partei ergreifen.
ये पूरा वाकया इसलिए इतना अजीब है कि लांड्सबर्ग में मुख्य चौराहे पर इकट्ठा हुए ये प्रदर्शनकारी पूरी मजबूती से उन अपराधियों के साथ खड़े थे, जबकि वो निर्दोष लोग नहीं थे।
Also dass man dann, und das sind ja, das sind ja keine, sag ich mal, unschuldigen Menschen gewesen, sondern das waren ja wirklich Massenmörder.
वो सामूहिक हत्यारे थे, पक्के सामूहिक हत्यारे।
Also nicht nur jemand, der mal eine oder zwei Personen umgebracht hat, sondern wirklich, das sind ja Zehntausende, also an deren Händen klebte nun wirklich Blut im, im Übermaß.
ऐसे लोग नहीं जिन्होंने दो या तीन लोगों को मारा हो, बल्कि दसियों हज़ार लोगों की हत्या करने वाले। उनके हाथ खून से सने हुए थे और प्रदर्शनकारी उन सभी लोगों के पक्ष में खड़े होकर उनका मानवीय पक्ष तलाश रहे थे।
Und dass man dann ausgerechnet für solche Menschen sich einsetzt und also da quasi die Humanität entdeckt.
एडिथ राइम का जन्म और पालन पोषण लांड्सबर्ग में हुआ था। अपनी मातृभूमि बवेरिया में हुए nazi उत्पीड़न और आतंक पर शोध करते हुए उन्होंने दशकों बिताए।
Diese Vorstellung, das Dritte Reich ist so über einen hineingebrochen und als hätte man da überhaupt nicht teilgenommen oder als wäre man dann sozusagen, als wäre jeder, der da, äh, also als wäre jeder ein Opfer, weil er eben auch dann gezwungen wurde, mitzumachen und so weiter.
ये विचार कि थर्ड राइश अचानक हमारे ऊपर आ गया और यहाँ से किसी ने उसमें हिस्सा नहीं लिया, बल्कि सभी पीड़ित थे, क्योंकि उन्हें हिस्सा लेने के लिए मजबूर किया गया। ये उनका दावा था। लांड्सबर्ग के मामले में ऐसा नहीं था।
Und das stimmt halt für Landsberg gleich dreimal nicht.
इसके साफ़ कारण हैं। लांड्सबर्ग में 1920 की शुरुआत से ही एक स्थानीय nazi पार्टी थी।
Also es gibt ja bereits 1920 eine NSDAP-Ortsgruppe und da gibt es noch keinen Druck.
उस समय कोई दबाव नहीं था। आप ये नहीं कह सकते थे, मुझे स्थानीय nazi पार्टी के नेता द्वारा पार्टी में शामिल होने के लिए मजबूर किया गया है।
Da gibt es nicht irgendwie sagt, ja, bin vom NSDAP-Kreisleiter gezwungen worden, dabei zu treten. Das spricht eben für eine gewisse äh, Mentalität.
तो ये उस इलाके की मानसिकता दिखाता है जिसने नाजीवाद की स्याह भावना को अपेक्षाकृत शुरुआती दौर में ही वहाँ पकड़ बनाने की अनुमति दे दी।
Also dass da eben dieser Ungeist, dieser nationalsozialistische Ungeist, dass er eben sich da schon relativ früh verankern konnte.
उस इलाके के विस्थापितों द्वारा आयोजित लांड्सबर्ग रैली के मौके पर विरोध प्रदर्शन हुआ। उन्हें भीड़ ने खदेड़ दिया, जो कह रहे थे, यूडेन राउस, यानी यहूदियों को बाहर करो।
Ich arbeite in der Sparkasse, mhm. wie die Arbeitskollegen dann mal so mitbekommen haben, dass ich bei dem Verein mitarbeite.
मैं स्पारकासे बैंक में काम करती हूँ। जैसे जैसे सहकर्मियों को ये पता चला कि मैं उस फाउंडेशन की सदस्य हूँ, उन्हें भी जिनके साथ मैं सीधे तौर पर काम नहीं कर रही थी, यानी उन्होंने मुझे इस बारे में बात करते हुए नहीं सुना होगा, लेकिन उन्हें बस पता चला।
Und äh, das waren dann zum Teil Kollegen, mit denen ich gar nicht direkt zusammengearbeitet habe. Also die konnten von mir gar nicht, gar keine großartigen Erzählungen hören, aber die hatten das dann mitbekommen.
तो मैंने ध्यान देना शुरू किया कि कुछ लोग मुझसे बचने लगे।
Und da hast du gemerkt, dass so bestimmte Kollegen beginnen, dich zu schneiden.
पुराने सहकर्मियों के साथ भी यही बात हुई।
Ähm, ältere Kollegen, denen war dann klar, die zum Skifahren gemeinsam gefahren sind am Wochenende.
हम में से कुछ लोगों का एक ग्रुप सप्ताहांत में एक साथ स्कीइंग करने जाते थे और अचानक उनमें से एक पुराने सहयोगी जब सड़क पर एक दिन मिले तो वो बिना रुके सड़क पार कर गए।
Und plötzlich, äh, wenn ein älterer Kollege, der wäre mir dann auf der Straße begegnet, der hat die Straßenseite gewechselt. Das ist mir am Anfang gar nicht so sehr aufgefallen.
शुरू में मैंने इस बात पर ध्यान नहीं दिया, लेकिन फिर आपको एहसास होता है, अच्छा अब ये मुझसे मतलब नहीं रखना चाहता।
Aber dann merkst du, hoppla, da ist jemand, der will mit dir keinen Kontakt mehr haben. Und ähm, es ist mir auch passiert, ähm, ich war Kundenberaterin für Privatkunden.
मैं एक कस्टमर कंसल्टेंट हुआ करती थी। कई ऐसे ग्राहक थे जिन्हें मैं वर्षों से सलाह दे रही थी और अचानक उन्होंने मुझसे मिलना छोड़ दिया।
Das sind Kunden, die ich über lange Jahre hinweg äh, beraten habe
वो दूसरे सहकर्मियों के पास चले गए।
और बाद में जब मैंने उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि देखना शुरू किया, जबकि इससे पहले मैंने कभी भी अपने सहयोगियों के पारिवारिक इतिहास के बारे में ध्यान नहीं दिया था कि उनका परिवार नाजीवाद में शामिल था भी या नहीं।
Plötzlich haben die kein Und wenn ich dann so im Nachhinein so ein bisschen geguckt habe, ja, was sind denn das für, für Familien? Also mich hat es nie interessiert, welcher derjenige ist jetzt aus welcher Familie und wie ist jetzt die Familie in den Nationalsozialismus verwoben.
मुझे इसमें कभी कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन मुझे लगता है कि वो उसी बात से घबरा रहे थे।
Das war gar nicht so sehr mein Thema. Ich glaube, die hatten die Angst da davor.
नाजियों ने जोसेफ अलेक्जेंडर के पूरे परिवार की हत्या कर दी थी। वो अपने अनुभवों के बारे में बात करने के लिए हफ़्ते में कई बार लॉस एंजलिस में होलोकॉस्ट संग्रहालय जाते हैं।
आप जानते हैं कि ये कौन है?
You know who this
ये पूर्व चांसलर अंगेला मैर्केल हैं।
is? Yes, that's Angela Merkel.
हाँ, अंगेला मैर्केल।
I spoke to her in Dachau when I was there in 2015.
जब मैं 2015 में वहाँ था तो मैंने उनसे दाखाऊ में बात की थी।
क्या उन्होंने आपसे कुछ कहा?
Oh, I, I said,
हाँ, मैंने कहा कि मुझे इज़राइल के लिए उनका समर्थन अच्छा लगा और उन्हें ये करते रहना चाहिए।
what she's supporting,
उन्होंने कहा वो करेंगी।
helping, helping Israel. That's what I told her. She said she will. And I was building a sewer. I came into Poland. After a few weeks, they say that about 70% of the kids never heard about the Holocaust.
वो कहते हैं कि लगभग सत्तर फ़ीसदी बच्चों ने होलोकॉस्ट के बारे में कभी नहीं सुना।
So that's why I am here to tell them the truth, what happened.
इसलिए मैं यहाँ उन्हें ये सच्चाई बताने आ जाता हूँ और मुझे बाद में उनके पत्र मिलते हैं।
And I get letters from them afterwards, from the kids.
कमाल है ये।
Mm. Amazing.
उधर लांड्सबर्ग में फाउंडेशन के सदस्य और उसके अध्यक्ष मानफ्रेड डाइलर जनता के सामने स्मारक स्थल को लेकर अपने विचार रख रहे हैं।
War ein bisschen viel die letzten Wochen.
पिछले कुछ हफ्तों में यह बहुत ज़्यादा हो गया है और मुझे अब लग रहा है कि मेरा गला अब जवाब दे रहा है, जो मुझे वाकई अब परेशान कर रहा है।
In so einem nervösen Reizhusten, der mich da, getestet.
ये कोविड नहीं है, मैंने टेस्ट करवा लिया है और मैं अच्छी तरह सो नहीं रहा हूँ। जब भी मेरे दिमाग में इन सबसे जुड़े विचार आते हैं, खांसी भी शुरू हो जाती है और जब मैं इनके बारे में सोचना बंद करता हूँ तो वो चली जाती है।
Im Kopf habe, Bild aus dem Kopf kriege, ist er weg.
शहर के लगभग सभी प्रमुख पदाधिकारी मानफ्रेड डायलर और उनके साथी प्रचारकों के निमंत्रण पर यहाँ आए हुए हैं।
Dieses Bild ist 1944 Lager 11 Aufbau.
ये तस्वीर 1944 की है, कैंप 11 के निर्माण की, एकदम नया बना हुआ। कैंप 7 जिसमें अभी तक लोग नहीं हैं। क्ले पाइप स्ट्रक्चर 3 यहाँ भी अभी लोग नहीं हैं। ये अंदर का शॉट है, 1944 में ओटी द्वारा लिया गया।
Silentium!
Die Geräuschkulisse
शांत हो जाइए। क्या हम आवाज थोड़ी कम कर सकते हैं प्लीज? यहाँ लांड्सबर्ग के दो मेयर हैं, मोरिट्स हार्टमैन और मिस्टर ब्रेट श्नाइनाडर। आने के लिए धन्यवाद। अब मुझे पता नहीं कि पूर्व मेयर का नाम बवेरियन मेमोरियल फाउंडेशन से पहले लेना चाहिए या नहीं, लेकिन आइए सबसे पहले लांड्सबर्ग के पूर्व मेयर फ्रांस जेवर रोएसले का स्वागत करते हैं।
Meister von Landsberg, den Franz Xaver Rössle. Dann
अब स्वागत करते हैं इंग्लिश नगरपालिका के मेयर का और फिर हैं बवेरियन मेमोरियल फाउंडेशन से याशा मैर्ट्स।
Stiftung Bayerische Gedenkstätten dran. Jetzt muss ich so ein bisschen in die Runde schauen, ja. Halt,
मैं एक बार फिर से नजर दौड़ा लेता हूं। रुकिए, मैं कुछ भूल रहा था। हमारे मेहमानों में नगर परिषद के सदस्य मिस्टर आक्सेल फ्लोर के भी हैं, जो यहाँ पीले रंग के कपड़े पहने हैं। जिन लोगों को मैं जानता हूं और जिन्हें मैं नहीं जानता, आप सभी का आने के लिए धन्यवाद। लेकिन मुझे उम्मीद है कि मैं किसी को भूला नहीं हूं। समारोह के अगले हिस्से के लिए मैं चाहूंगा कि डॉक्टर राइम पोडियम संभालें, जिन्हें इस प्रदर्शनी का मुख्य श्रेय भी जाता है।
das Grundkonzept federführend für die Ausstellung.
Wie demokratisch war die
जर्मनी का संघीय गणराज्य अगर nazi युग से खुद को दूर करने में पूरा सफल नहीं रहा तो इसे कितना लोकतांत्रिक माना जाए। और फिर जर्मनी में आज भी पीड़ितों से जुड़ी चीजों से जुड़ने की तुलना में अपराधियों के साथ जुड़ना आसान लगता है। कंसंट्रेशन कैंप से जुड़े स्मारकों की तुलना में प्रदर्शनियों या अभिलेखागारों के लिए धन प्राप्त करना आसान है। कौफरिंग सेवन एक ऐसी जगह है जहां लोगों को अत्याचार और हिंसा की दुखद याद दिलाई जाएगी। अब हम उस जगह हैं जहां हमें समस्याओं पर ध्यान न देकर समाधान की तलाश की ओर मुड़ना चाहिए। धन्यवाद।
Lösung? Ich danke Ihnen.
So, ganz kurz.
मैं इसे अब बहुत लंबा नहीं खींचूंगा। मुझे अब आराम की जरूरत होगी। जो अभी भी यहाँ हैं उन सभी को शुक्रिया। मुझे आराम के लिए अब जाना होगा।
AD Pfiat
मानफ्रेड डायलर लांड्सबर्ग अम लेश में एक यातना शिविर स्मारक बनाने के लिए और अतीत के साथ एक सार्थक संपर्क बनाने के अपने दृष्टिकोण के लिए संघर्ष कर रहे हैं।
Man macht eine Veranstaltung, ich sage jetzt provokativ ein Beispiel,
लोग कई तरह के आयोजन करते हैं, जैसे मान लेते हैं संगीत का कार्यक्रम जिसमें युवा लोग भी शामिल हो जाते हैं और फिर किसी राजनेता को लेकर एक प्रायोजक आ जाता है। संगीत का कार्यक्रम हमेशा अच्छा चलता है और उस कार्यक्रम के दौरान आप होलोकॉस्ट के लोगों को याद कर लेते हैं। क्या आजकल हम इस तरह यहूदी विरोध के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं? जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, इस तरह की घटनाएं निश्चित रूप से यहूदी विरोधी और धुर दक्षिणपंथी के दिलों में डर पैदा करेंगी और उन्हें अपने तरीके बदलने पर मजबूर कर देंगी। मैं उन्हें याद करने की संस्कृति का कम कठोर जरिया कहूंगा।
Die Antisemiten werden sich vor diesen Veranstaltungen sehr fürchten und werden sich bekehren lassen. Aber das sind
शायद कुछ क्लेज़मर संगीत, एक संगीत कार्यक्रम या कहानी सुनाने का कोई कार्यक्रम।
Also
लोग अतीत को स्वीकार करते हैं और कहते हैं कि हाँ, यहूदी विरोधी होना बुरा है, और राजनेता भी संरक्षक के रूप में इसमें शामिल होना पसंद करते हैं, क्योंकि इसमें बहुत नुकसान नहीं है।
veranstalten ein paar Texte vorgelesen und dann erinnert man uns an, dass Antisemitismus schlecht ist. Und da machen Politiker
आप एक खुशनुमा इवेंट के गवाह बनते हैं। आजकल इसी का चलन है।
Ende eine schöne Veranstaltung. Und das nimmt gerade überhand.
याकोब ब्रेसलर की माने तो उस विनाश को याद करने का कोई कम कठोर तरीका नहीं हो सकता है। वो उस होलोकॉस्ट से बचकर आए हुए लोगों में से हैं। गायन ने उनकी जान बचाई, इसने शिविरों में उन्हें रोटी दिलाई, लेकिन उनका पूरा परिवार मारा गया। उन्होंने अपने पिता खाइम ब्रेसलर को आखिरी बार उन्नीस में लोज शहर के घेटों में देखा था।
And one day, there was a letter on the table for me saying, I'm going back to prison
एक दिन मेज पर मेरे लिए एक चिट्ठी थी जिसमें लिखा था, मैं वापस जेल जा रहा हूँ क्योंकि मैं तुम्हारी रोटी नहीं ले सकता। वो वापस जेल चले गए।
because I can't take away
मैं उसी दिन जेल पहुँचा।
And uh, he went back to prison.
मैं उन्हें देखना चाहता था।
I ran the same day to prison.
मैंने उन्हें ज़ोर से कहा कि आपने ऐसा क्यों किया?
I wanted to see him.
पाँच साल बाद और इतना सब सहने के बाद अब जब आप हमारे साथ हो सकते थे तब।
And I scolded him. I said, why did you do that? After five years, what you went through, and now that you can be with us.
उन्होंने कहा, हाँ, लेकिन मेरी वजह से तुम भी भूखे रहोगे।
He says, yes, but I'm going to starve you too.
तुम वैसे ही इतना सह रहे हो।
You are starving as it is. But he says,
फिर उन्होंने कहा, तुम अभी जवान हो, अगर यही ज़िंदगी है तो मुझे अब ये नहीं चाहिए।
he said to me, you are young.
और हमने एक दूसरे को गुड बाय कहा और फिर कभी नहीं मिले।
If this is life. And he, that was, we said goodbye.
खैर, इससे मुझे ताकत मिली,
I never seen. So that gave me strength
ज़िंदा रहने की ताकत, और जितना मुमकिन हो सके ये कहानी लोगों तक पहुँचाने की ताकत।
and tell the story as well as I possibly can.
Slutsk, oi Slutsk, mein Städtele. Ach, wie stark ich bänk nur dir, tief in Herzen, heim tut weh, glücklich sind enemy. Oi ein Ziegele, oi fein Strückele, und ein zerbrochen Bettele. Aber wie stark ich bänk nur dir. Slutsk, oi, Slutsk, mein Städtele.